Hello friends, welcome to my channel one information. दोस्तों, गर्भावस्था के दौरान महिला के मन में ये सवाल ज़रूर आता है कि शिशु जन्म में कितना समय लगता है और ये सोच के कई महिलाएँ घबरा जाती हैं कि मेरी डिलीवरी कैसी होगी, कितना दर्द सहन करना पड़ेगा, लेबर पेन वगैरह वगैरह। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि आपको इस बीच में किसी भी प्रकार का तनाव नहीं लेना है, क्योंकि तनाव आपकी गर्भावस्था के साथ आपकी डिलीवरी पर भी असर डालता है। तो चलिए आज इस वीडियो में बात करते हैं कि गर्भवती महिला की डिलीवरी में कितना टाइम लगता है। तो वीडियो को ज़रूर देखिए एंड तक बिना स्किप किए। दोस्तों, बहुत कम चांसेस में क्या होता है कि डिलीवरी डेट के नज़दीक आने पर दर्द शुरू नहीं होता है, लेकिन वाटर ब्रेक हो जाता है। तो उस कंडीशन में आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना होता है और अगर आपको दर्द शुरू ना हो तो डॉक्टर आपको दर्द के इंजेक्शन देते हैं या फिर टेबलेट। इसके बाद आपको कम से कम दो घंटे लग जाते हैं आपका असली दर्द शुरू होने में। ये तो थी वाटर ब्रेकिंग के होने की बात। अब बात करते हैं जब महिलाओं को पेन शुरू होता है तो कई महिलाओं को डिलीवरी डेट आते ही हल्का हल्का दर्द शुरू हो जाता है और ये दर्द रुक रुक के होता है, यानी कि आधे आधे घंटे के अंतराल में। ये दर्द आपको ऐसा फील होगा जैसे कि आपके पीरियड्स आने वाला दर्द होता है और पेट में और कमर में मरोड़े भी उठने लगती हैं। ये दर्द आपको लगभग अगर दो तीन घंटे तक रहे तो आप तुरंत डॉक्टर के पास चली जाएँ, क्योंकि यही आपका शुरुआती लेबर पेन होता है। डॉक्टर द्वारा दर्द के इंजेक्शन दिए जाते हैं दर्द बढ़ाने के लिए। ये दर्द भी आपको 6 से लेके 12 घंटे तक हो सकता है, जो कि हर महिला को अलग अलग हो सकता है। किसी को 6 घंटे, किसी को 8 घंटे, किसी को 12 घंटे तक ये दर्द हो सकता है। इस दौरान आपका सर्विक्स यानी कि गर्भाशय ग्रीवा पतले मुँह से चौड़ा होना शुरू हो जाता है और 10 सेंटीमीटर तक चौड़ा होने पर शिशु का जन्म नॉर्मली होता है। जैसे जैसे सर्विक्स का मुँह चौड़ा होने लगता है, आपको दर्द बहुत ही ज़्यादा बढ़ने लगता है। डॉक्टर लगातार आपकी वेजाइना के थ्रू आपका चेकअप करते हैं कि सर्विक्स का मुँह कितना खुला है और उसके बाद जब भी डॉक्टर आपको पुश करने को या ज़ोर लगाने को कहें तो आपको ये क्रिया करनी होती है, जब तक शिशु पूरी तरीके से बाहर नहीं आ जाता। इसके बाद डॉक्टर शिशु की गर्भनाल को काट देते हैं, जिससे प्लेसेंटा शिशु से अलग हो जाता है और इस तरह शिशु का जन्म हो जाता है। जिन महिलाओं का बच्चा गर्भ में एकदम स्वस्थ और हष्ट-पुष्ट होता है, वो बच्चे भी माँ के पुश करने के साथ खुद भी ज़ोर लगाते हैं बाहर आने के लिए, जिससे महिला को ज़्यादा दर्द का सामना नहीं करना पड़ता है और कम समय लगता है डिलीवरी होने में। इसके साथ ही ये इस बात पर भी निर्भर करता है कि पूरी गर्भावस्था के दौरान आप कितने एक्टिव रही हैं, आपने घर के काम, एक्सरसाइज और वॉकिंग कितनी की है, क्योंकि इनसे आपकी मसल्स लचीली हो जाती हैं, जिनसे आपको दर्द कम महसूस होता है डिलीवरी होने पर। इसलिए आपने कई महिलाओं को बोलते हुए सुना होगा कि मुझे नॉर्मल डिलीवरी में ज़्यादा पेन नहीं हुआ। और ठीक ऐसे ही जो बच्चे गर्भ में थोड़ा कमज़ोर होते हैं, वे ज़्यादा पुश नहीं कर पाते हैं बाहर आने के लिए, तो महिला को ज़्यादा तकलीफ़ होती है शिशु जन्म के समय और समय भी थोड़ा ज़्यादा लगता है। साथ ही जो महिलाएँ गर्भावस्था के दौरान ज़्यादा रेस्ट करती हैं, उनकी मसल्स सख्त हो जाती हैं, जिस वजह से उन्हें लेबर पेन अधिक होता है। इस दौरान आप ज़्यादा घबराएँ नहीं और बेचैन ना हो, क्योंकि ऐसा करने से आपको बीपी की शिकायत हो सकती है, जो इस समय बिल्कुल भी ठीक नहीं होती है और ये सब आपकी डिलीवरी को और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड बना सकती है।
दोस्तों, वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके मन में है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछिए। और हाँ, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन को हिट करें और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें नई वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों, वीडियो को ज़रूर और ज़रूर लाइक करिए क्योंकि आपके लाइक करने से हमारा मनोबल और भी ज़्यादा बढ़ता है और वीडियो को शेयर करिए ताकि दूसरों की हेल्प भी हो सके। Thanks for watching my video. Thank you. Bye bye.